के बाद से दुनिया में सेहत को लेकर लोगों की जागरूकता बढ़ गई है। लोग सेहत को लेकर और भी सक्रिय हो गए हैं। लेकिन इसी बीच अमेरिका के ओरेगन में स्वास्थ्य अधिकारियों ने 2005 के बाद से राज्य में bubonic plague के पहले मामले की पुष्टि की है। रिपोर्ट्स के अनुसार एक व्यक्ति को एक बीमार पालतू बिल्ली से ये बीमारी हुई। बीमारी का तुरंत पता चल गया और व्यक्ति को इलाज के लिए एंटीबायोटिक्स दी गई। बिल्ली का भी इलाज किया गया, लेकिन वो बच नहीं पाई। 1346 से 1353 के बीच यूरोप में bubonic plague से 50 मिलियन लोग मारे गए थे, जिसे ब्लैक डेथ के नाम से भी जाना जाता है। तो क्या ओरेगन में सामने आया ये मामला चिंता का कारण है? आइए जानते हैं इस वीडियो में। मेरा नाम है कुंवर शर्मा और आप देख रहे हैं न्यूज़ नेशन का digital platform. Plague Yersinia pestis एक जूनोटिक बैक्टीरिया के कारण होता है जो जानवरों और लोगों के बीच फैल सकता है। वहीं पेस्टिस आमतौर पर छोटे जानवरों में पाया जाता है। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के अनुसार WHO के अनुसार मनुष्य तीन तरीके से संक्रमित हो सकते हैं। संक्रमित वेक्टर पिस्सू के काटने से, संक्रामक शारीरिक तरल पदार्थ या दूषित सामग्री के साथ असुरक्षित संपर्क और pneumonic plague से पीड़ित रोगी की सांस की छोटे कणों का सांस के जरिए भीतर चले जाने से। plague के लक्षण कई तरह से प्रकट हो सकते हैं। यूएसए के रोग नियंत्रण और प्रिवेंशन केंद्र के अनुसार ये बुखार, सिरदर्द, कमजोरी और दर्द भरे सूजे हुए लिम्फ नोड्स का कारण बन सकता है और आमतौर पर संक्रमित पिस्सू के काटने से होता है। यदि बैक्टीरिया ब्लड स्ट्रीम में प्रवेश कर जाता है तो सेस्मिक प्लेग होता है। ये अक्सर इलाज ना किए गए bubonic plague के बाद होता है। अतिरिक्त अधिक गंभीर लक्षणों का कारण बनता है। इनमें पेट में दर्द, झटका, त्वचा का काला पड़ना, ज्यादातर उंगलियों और पैर की उंगलियों का काला पड़ना माना जाता है। सीडीसी के अनुसार ये रूप या तो पिस्सू के काटने से या किसी संक्रमित जानवर को छूने से होता है। pneumonic plague सबसे खतरनाक है। WHO के अनुसार अगर इलाज ना किया जाए तो ये हमेशा घातक होता है। जैसा कि नाम से पता चलता है, ये तब होता है जब बैक्टीरिया फेफड़ों में प्रवेश करता है और लक्षणों की सूची में तेजी से विकसित होने वाले निमोनिया को जोड़ देता है। सीडीसी के अनुसार ये प्लेग का एकमात्र रूप है जो संक्रामक बंदों द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकता है, जो इसे सबसे अधिक संक्रामक भी बनाता है। वहीं इस बीमारी पर डॉक्टरों का कहना है कि ये उम्मीद नहीं है कि ये बीमारी ओरेगन से फैलेगी या इंसानों में किसी मौत का कारण बनेगी। 1930 के दशक तक bubonic plague महामारी अतीत की बात बन गई। आज CDC के अनुसार हर साल दुनिया भर में प्लेग के कुछ हजार मामले सामने आते हैं, जिनमें से ज्यादातर Madagascar, Democratic Republic of Congo और पेरू में होते हैं। इससे होने वाली मृत्यु लगभग 11% है। इस खबर में बस इतना ही। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। देश दुनिया की तमाम बड़ी